नितिन गोईल जी, महाराजी रादे रादे, आपके चोड़नों में कोटी-कोटी पणाओ, महाराशी प्रभूने स्रिष्टी की रचना कर दी, परंतु दुख की रचना क्यों की? प्रभू ने स्रिष्टी की रचना नहीं की, प्रभू स्रिष्टी बने हैं, वासना वासुदेवस्य वासितम भूनत्रेम, सरभूत निवासुसमी वासुदेव नमोस्तुते, भगवान ने अपनी इच्छा प्रकट की बेद कहता, एको हम बहुत स्यामा, वही फैल गया लगा है कि तुम भूल गए हो, अपने सुरूप को भूल करके, मानो देह को मैं मान करके, भोगों में विचरन कर रहे हो, मन मानी आचरन कर रहे हो, तो प्यारे, खेत में बमूल वो और दाक शोहरा पाओ, कभी ऐसा हुआ है, कि भाई वोया तो था बमूल, लेकिन दाक शोह भारा खाने को मिले, अगर आपके कर्म बिगड़ गए, तो अवस्व में भूकतव्यम कृतम कर्म शुभासुवम, भगवान ने दुख की रचना नहीं किये, भगवान ने तो सुख की रचना किये, तुम भगवान के अंस हो, तो देखो लिखा, ईश्वर अंस, जीव विन चेतन, अमल, सहद, सुखरासी, तुम्हारा स्वरूप सुखरासी है, तुम्हारे स्वरूप में अभाव है ही नहीं, और सरीर कभी पूर्ण हो ही नहीं सकता, ये कामना हैं ही कामना हैं, तो सरीर में मैं को स्थापित करने के कारण, अपने स्वरूप को भूल गए, इसलिए अब दोशारोपण होने लगा कि भगवान ने ऐसा क्यों किया हो कौन तुम हम आप से पूछें आपका परिचाय आप कौन हो तो आप क्या उत्तर दोगे उसको क्या भाव है सचिदानंद है वो तो नैनम चिंदनती सस्त्राने नैनम धाति पावका नचेनम कलेदें त्यापो अगनी की ताकत नहीं उसे जला दे किसी दिव्यास्त्र की ताकत नहीं उसे छेद दे वायू की ताकत नहीं को उड़ा दे जल की ताकत नहीं फिर उसको दुख कैसे हो सकता है तो बानी से तो बोल दिये भगवन लेकिन आप हो दे में तभी आपको चिंता और शूक और कामन और भोग वासने जला रही हैं अंदर से आप देख लिए अभी तक जलाती रही हैं अभी हैं इन दुस्मनों को बिना रोंदे सेना मेहनत करती है तिलक राजा का होता है इंद्रिया मन बुध्या जी गलत मार्ग में जा रहे हैं इनको सत्य में स्थापित कर दो आप राजा हो अभी आप स्वराज परिस्तित होते ही सब दुखों की निवर्ति हो जाए क्योंकि आपको कोई दुख छू नहीं सकता स्रश्टी में पैदा नहीं हुआ दुख जो आपको छू शके और भगवान पहले कह रहे हैं कि देखो इस कमरे में जाओगे तो इसका नाम है दुखाल लेकि दवा की है तो इस संसार का नाम भगवान ने क्या रख जानते हो इसका नाम जानते हो इस संसार का क्या नाम है मृत्य लोग मृत्य माने मरना मने कसाई वाड़ा सिद्धी व्याद सिद्ध वाद कसाई वाड़े में जितने पसू होते ना उनको विदाना चारा दिया रता है नंबर पर कटता है ऐसे ही नंबर आने दो विद्वान्स कर देगा कोई भी मात्मा हो चाहे दुरात्मा हो इस शरीर पर उसका प्रहार होगा अगर जीते जी सरीर से रहित हो जाओ तो काल का कोई प्रभाव नहीं तुम कालातीत हो तुम अविनासी हो चैतन निगन तुमें कोई मार ही नहीं सकता और इसे कोई बचा नहीं सकता चाहे जितना बड़ा तपस्वी हो क्योंकि इसका नास और संभावी है ये मरेगा ये जाएगा अब दुक किस बात का अग्यान का कामनाओं का ऐसा हो जाता तो ठीक है ये मिल जाता तो ठीक है ये भोग लेता तो ठीक है इसी का नाम अविद्या है यही दुक है तो भगवान ने तो पहले लिख दिया दुक्खाले मसास्वत्म अब वहाँ आप गए वुले में सुख दे दो तो वही दसा है जैसे ग्रंधाले में या मेडिकल आउस अधाले में जा करके आप मिठाई मांगो इसका नाम दुखाले है किसको जो भगवत मिमुख है और जो भजन करने वाला है तो दसो दिशाएं उसके लिए महा सुख में हो जो श्वामी के विरुद्धाचरण न करे श्रीकृष्ण अनकुलेन प्रतिकूलश्यवरजनम अब आपको कोई दुख होता है हमें कोई दुख है क्या दुख किसको होता है मन को होता है और मन हमारा जहां ठीकाने में लगना चाहिए ठाड़े बईठे परे उताना कबीर का हम राय ठीकाना ठीकाने पे है पक्का ना म्रत्यु का भई है ना रोक का भई है और किसी का कोई भी चाह नहीं भैंने आयसे मस्त रहते है क्यों क्यूंकि मन प्रभुने ले लिया अगर मन डाक्तर त्वगेंद्री से अलग करवा दे अवश्यद्युवरण के द्वरा उसे आकिल मन का है तो गेंदरी तो है लेकिन वो इस परस इसका गुण है तो गेंदरी का उस गुण से मन को अलग कर दिया मतब सुनने कर दिया वहां मन का प्रिविश नहीं हो पा रहा है आप चाहिए काट डालो आप आप रेशन तभी तो होता है तो सुचो जब एक औशदी में इतनी ताकत है कि यहां से वो उसको दुख रहित कर देगे उतने समय तक जितने तक हो सदी हमारा मन ये भगवान में लग गया तो पूरे सरीर के दुख का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है भगवान किसी को दुख नहीं देते हाँ खेती दे दी है कर्म चेतर अब दुख तो दुख मिलेगा दुख पात करम से मिलता है अधर्म से मिलता है अच्छे करम करोगे वैसे आपको दुख सुक से कोई मतलब नहीं है आप सुक्षरूप ही हो पर अपने को भूले हो इसलिए आज बहुत लोग ज्यान बगारते हैं ये वह ऐसा वैसा साड़े तीन हाथ के अपने हाथ से ना पलू साड़े तीन हाथ के सरीर में रहते हुए आप कितने आयू के हूं पैंतालिस वर्स में आपने एक बार भी अपने को नहीं देखा एक सेकंड भी आप अपने शुरूप में नहीं आए दरपन से देख के इसी को अपना मानते रहे शुरूप क्योंकि श पहुं में द्रश्ति बारीं चाल्स्थव वचन ऐसे डाक्टर होता ना पिली तो बताने नेत्रों से देखता है जवान देखता है पूर्स्षटी निसीत कर देता ऐसे भगवत प्राप्त महात्मा की दृष्टी से पता चल जाएगा कि हां कहां इस्तिति है अब तो कितना ग्यान है क्या ग्यान है बहुत बड़ा मकान होता कि भाई दो चार किलो मीटर में है तो हम आद तक ढूड़े नहीं पाए साड़े तीन हाथ का सरीर है और इसके अंदर आप हैं और इस शरीर में रहते हैं एक बार भी आप अपने से मिलें अपने को देखा देखा लेंगे दरपण में देखा इसको माना अपना बड़ यही भूल मिटाने के लिए अध्यात ममार्ग है और जिस दिन अपने को जान जाओगे इस दिन भगवान को जानना नहीं पड़ेगा क् आप भी वही हैं दूसरे नहीं हैं पक्का सौ परसेंट जीव शब्द इसलिए कहा गया है कि शरीर से आपने अपना पन कर लिया अन्यथा आप वही हैं वही दूसरे कोई नहीं इसलिए जब जिस महात्मा को बोध होता है तो वही देखता है सर्वम खलमिदम ब्रह्म आत्मा दुरलव है तो हैना वासुदेव आप भी तो उसी के अंस का मतलब समझते हो एक चम्मच लो गंगा जल तो क्या बोलोगे इसमें क्या है गंगा जल तो बोलोगे एक टैंकर भर लो तो गंगा जल बोलोगे और गंगा की धारा को तो क्या बोलोगे गंगे जल तो बो भोग रहें दुख ने दुख आपको छो नहीं सकता आप छोड़ दो दुख शरीरा भिमान छोड़ो गलत आचना छोड़ो अभी नाच पड़ोगे तो ना दुख दिया जा रहा प्रगट में मिरा चेत्र पड़के देखो और नाच नाच के कहरें पायो जी पायो मैंने राम प्रतन धन पायो वस्त अमोलक दी मेरे सद्गुर्व निश्दिन बढ़त सवायो इसलिए सबसे प्रार्थना करते हैं कि ये ब्यशन ये गंदी बातें जो आचरणों में आ रहें जिनको तुम सुख के लाव से कर रहें कभी सुख देने वाली नहीं ग्रेश्त धर्म में ए लेकिन यहां आप समझी नहीं रहें अब तो ऐसा बिवहार बदलता चला जा रहा है कि बोलने का मन नहीं करता है अब बताओ कैसे ग्रेश्त अच्छे बनेंगे जिनके चार वोई फ्रेंड नहीं या जिनके चार गरल फ्रेंड नहीं आज के नए नहीं बच्चे जो आते अब बताओ कैसे वो एक अच्छे ग्रेश्त बनेंगे कैसे उनमें धर्म मर्यादा रहेगी एक इंद्री रसेंद्री है अगर आप इसको होटल के अलग अलग चार्ट खवा देंगे ना फिर इसको अपने घर की रूटी डाल अच्छी नहीं लगेगी द्यान रखना ऐसे हैं और व्यतन मत करके आपको भोगों में लगा देने वाली हैं अब वो हम बाद में कहें कि हमें दुख मिला है हमें परिशानी हो तो आपने बो दिया विचारी कभी सुखी नहीं हो सकता व्यशनी कभी सुखी नहीं हो सकता मांसाहार करने वाले का हिर्दे कभी शांत और आ दूसरे हजार उपस हुआ के मांस खा खा करके तो अपने सरीर को बलवान मना रहे लेकिन काल के आगे नहीं वोले एक्सिडेंट हुआ वोले हुआ इसे ही फट गए जिसे ककड़ी फट गए क्यों तुमने वह भूंज गया गाड़ी में पड़े पड़े भूंज भूंज के ख अपर्ण कोई काठा लगेगा अपराद है तो में भी आके काट जाएग अजी द दे जाएगा इसलिए अपराद रही जीवन ही शुकी जीवन है हम लोगों नहीं आईसे इसे अपराद की इनको कोई नहीं जानता और अभी कोई दंड नहीं मिला और कोई प्रैस्चित नहीं मिला वो फल फूल रहे हैं सामने आएंगे तो आपको परास्त कर देंगे इसलिए हम सबसे प्रार्थना करते हैं सुख के लोब से पापाचरण मत करो यह वेविचार यह व्यशन यह मांस पाना यह दूसरों कि हिंसा करने का शुभाव आपका नास कर देगा चाहिए इतना धने करते कर लो तुम कभी शुख और शांती प्राप्त नहीं कर सकते तो यह दूसा रूपन तो कभी मत लगाना कि भगवान ने दुख क्यों रचा अच्छा भारस सरकार का यह डिपार्टमेंट जो आपके स अच्रण कर देते हैं तो यह सत्रुवत बेवार करते हैं करते कि नहीं करते आएसे ही पूरा डिपार्टमेंट भगवान का है संपूर्ण संसार का सब तुम्हारे ही तैसी हैं आप देखो सही चल करके वो हर जगे सपोर्ट देने के लिए आपके खड़े हैं लेकिन आप ग बहुत गंदा आच्रण किया और कोई जानता नहीं है तो वो जानता है जो सब की जानता है वो जब पीटेगा तब आपको सबसे यही कोगे कि हमने गलती नहीं की लेकिन इस बार गलती नहीं की जिसमें पिट रहे हो पर वो पीछे वाला हिसाब आया है आप तुम्हें कोई नहीं बचा सकता इस सिदांत को लोग समझते नहीं और मनमानी आच्रण करते हैं जैसे सूरी की ताकत नहीं के अंधेरा कर सकें सूरी से को तुम्हें ताकत हो अंधेरा दिखा दो तो सूरी जब तक रहेंगे तो अंधेरा हो ही नहीं सकता वो अंतर ध्यान हो जाए तब ही आता नेरा ऐसे भगवान का नाम मंगल भवन भगवान चाहें भी तो आम अंगल नहीं कर सकते जैसे पूतना को भगवान ने मारा आपको दिखाए दिया भगवान ने मार दिया लेकिन वो गती उसको मिली जो बड़े-बड़े तपस्वी मुनियों के लिए भी दुरलव है ज आई थी भगवान को मार ने जो भगवान के बड़े-बड़े महत्माओं की गती होती वही भगवान के बान इस परसे से जो सरीर छोड़े परमधाम मंगल भवन है मंगल करी नहीं सकते तो यह बात अगर हम मन में बैठा लेंगे भगवान ने दुख क्यों दिया या दुख की रचना क्योंकि तो हमारी आस्तिक्ता मिट जाएगी आस्तिक्ता मिट गए तो फिर जीवन का कोई महत्त नहीं रहा है अश्में कोई संस है आपको मैरियन मारजी प्रणाम मारजी मैं जर्मनी से आई हूँ मेरी उमर सतर वर्ष है मैं कैसे कम समय में अपनी अध्यात्मेक उन्नती कर सकती हूँ और यदि कोई जाने जाने में अपराध हो गया उस अपराध बहुत से कैसे निप्टे है अवई हमारी दवा तो हमारे medical store में राधा के हम भवरोग के हैं भवरोग जिसके जिससे आप निवर्थ होना चाहते हैं और उस रोग की हमारी अस्पताल में उसदी मिलती राधा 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 हमारे प्रभू के बहुत से नाम हैं बहुत से रूप हैं पर हमारे पास हमारी जो निष्ठा जो हमारे गुरु आनी से प्र बचे हैं आपको जो भगवान का नाम परी हो भगवान की बहुत से नाम है उंकार विनामरामराम है कृष्ण न्य है हरी की बाते थी अब तो नाम जब करो यही तुम्हें मंगल गुरु नानक साप बहुत पहले कह गए नानक नाम जहाज है चड़े सो उतरे कबीरदा जी कह स्वास स्वास नाम जब करोगे तो निश्चित भगवत बासमन में आती एक नहीं अंग्रे जी हमने जानते हैं हिंदी पता ले समझ भी आता है कि लिए ये आपको बता देंगे हम कुछ शब्दों में सार सार बात बता दीजिएगा अच्छा हाँ फिर आप बता देला आप बता देला तो इतने से ही काम हो जाएगा और ये पीछे की चिन्टा न करे जो गलतियां हो गई हैं तो भगवान कहे र शर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शर्णम ब्रज तो आहम तौाम शर्वपाप भ्यो मुक्षिस्यामि मा सुचा यदि तुम सच्चाई से हमारी सरण में सबका सहरा छोड़ कर कि प्रवु अम मैं जान गया कि आपकी सिवा मेरा कल्यान करने वाला कोई नहीं है और भगवान की सरण हो जाओ और नाम जब करो तो भगवान आहम तौाम सर्वपाप भ्यो मुक्षिस्यामि मा सुचा मैं तुमारे सारे पाप नश्ट कर दूँगा और नाम संकीरतनम यस्य सरोपाप प्रनाशनम भगवान का नाम सारे पापों को नास कर देता है अच्छा हम अभी बोले राधा और सरीर छूट गया तो मुझे राधा की प्राप्ति मुझे भगवान की प्राप्ति होगी परमरस की प्राप्ति होगी अंतिम शमय जो इस्थिती होती उसी से माना जाता है अज आमिल बहुत पापाचरण करता था और उसके एक बेटे का नाम नारायन आखिरी हमें नाम निकला ना वो परंपद में आरूर हुआ अब हमें पता नहीं कि हमारी कौन स्वासंतिम है तो हमको तो बहुत साउधान रहना है तो हर स्वास में नाम लेना है जो नाम प्री हो हर स्वास पता नहीं कौन सी स्वासंति मूँ अगर हम वो हर स्वास में नाम लेंगे तो निश्चित भगवत प्राप्ति हो जाएगी इसमें कोई संसय नहीं भगवान के नाम की बड़ी अपार महिमा है उसी नाम के बल से हम दाड रहे हैं हम तो अविनासी के अविनासी है और सरीर परिवर्त तंसील है आज नहीं तो कल छूटेगा अब इसके लिए क्या रोना धोना हम तो प्रभू के हैं बस्त ब्रह्म भूता प्रशन आत्मान सोचतिन कांग्शत न कोई सोख है न कोई चिंता है राधा राधा मनुष्य जन्मे थोड़ी मिला कीड़ा मकूडा की तरह मर जाओ जो केवल भोगों में ही लगा है तो कीड़ा ये मकूडा तो है अरे भोग तो पक्षी भी करते हैं उनके भी बच्चे पैदा होते हैं ये सब करते हुए इश्वर का भजन इश्वर को प्राप्त देखो बड़े बड़े गुरुजनों के भी तो बच्चे थे आप देखो न गुरु स्री गोविन साहप जी के लाड़ले कैसे देश के लिए निवचावर तो थे ना तो ऐसा थूड़ी है कि मतलब भगवान को वह इप्राप्त कर सकता है जिसने ऐसा ऐसा नहीं है लड़के हैं बच्चे हैं पत्नी हैं परिवार है पर इतनी उचाई में अध्यात्मी की हैं आचाद हैं गुर्देव हैं सबसे तो क्या उनके बच्चे नहीं चल सकते ऐसे हम लोग उनके तो बच्चे हैं तो हम भी तो वैसे चल सकते हैं जैसे हमारे बड़े गए हैं गुरुजन गए हैं हम वैसे ही जी हैं पर हम लोग गलत हो जाते हैं हमारा मार्ग गलत हो जाता है मार्ग गलत होने से फिर सुख की अनुबोती नहीं होती फिर अच्छी गती नहीं होती क्या सेवा करें आपकी अपके दर्शनी करने के लिए आई थे जो आपने संसार के उपर नाम का परताब जो आपने फैलाया वो तो गुरुजनों की कृपा हमारी साउंड बढ़ियां बोले तो उसकी कोई महिमा नहीं है क्योंकि मसीन बुलवा रही है तो ऐसे गुरुवानी गुरुजनों की कृपा यही यहां प्रकासित हम तो बोलने लायक नहीं दोनों किडनी फेल हमारी सामर्थ क्या पर गुरुवानी की सामर्थ गुरु कृपा वह ऐसी एक बज़े से दिन चलती एक बज़े रात्री से और दो बज़े से तो ऐसे जाते हैं और देखो अभी कुछ खाना पीना नहीं और बुलवार है इसलिए हम सब को बताना चाहते हैं कि शब से बड़ी ताकत नाम है नाम अगर नाम चल रहा है तो तुम्हें कोई परास्त नहीं कर सकता वही हम सब को बताते हैं भाई देखो तुम सोचते हो कि हम गंदे आचरन करके हिंसा करके सरापी के सुखी हो जाएंगे नहीं होगे तुम तुम सोचते हो हम दूसरे पक्षू पक्षियों का मांस खाके बलवान हो जाएंगे यह नहीं होगे तुम सच्चा बल है अध्यात्म बल परमेश्वर का आश्रे गुरु का आश्रे गुरुवानी का आश्रे आप चल के देखो अगर हरदय सीतल लेता है ना तो हर दुख से लड़ने की सामर्थ होती है मन प्रशन है हरदय सीतल है और बड़े का विक्षित टेंसन में से दिखाई दे रहे हैं रुपया तुम्हारे टेंसन नहीं मिटा सकता कोई पद तुम्हारा टेंसन नहीं मिटा सकता भरोशा और नाम जब यह दो बहुत जोर की बात है भरोशा हो अपने साहफ का स्वामी का प्रभू का परमेश्वर का और नाम जब हो बज जीत गए जीत गए कोई तुम्हें परास्त नहीं कर सकता इतना बल अध्यात्म का जागरत होगा इसी चीज़ के आपके दर्शनों के लिए हमें प्रेजित किया है कि आपने जो ना जो धुरा है जो नाम जब की धुरा है आपने उस चीज़ को जो परमाने की यह यह गुरुवाणी की कृपाई सब गुरुवाणी की कृपाईला और हम जैसे आप जनों को देखते ना ऐसे लगता मेरे घर की लोग आए अपने घर की लोग आए आप जैसे आपने कोई रिकॉर्ड बनाया है पुषप का आपने भी कितना पुषप गंटे दस घंटे दस घंटे पकशी आप पुषप और पागिस्तान का वाल्ड रिकॉर्ट तोड़ा है इस तरह से पुषप लगागा रिष्ट पुषप जी इसको तड़ा कथिन हो आप माराजी गोणकुल में पड़े हैं पतन जली स्वामे राम देव जी की सेशे हैं वहीं आश्यर प्रदम जी सी द्राधा गुरू है और माराजी आप जो भी यह सीधी पुषप से कठीन है यह सीधीन है यह बहुत कठीन है कि अभी अपना ओनलाइन काफी लोगों को चार पांच लाग लोगों को पूरा ओनलाइन ट्रेनिंग देते हैं जो युवा माराजी परिशान थे वह स्वास्थे की दृष्टी से या ब्रह्मिचर इनस्ट होनी कारण हमसरी नहीं बना सकते माराजी उन्होंने पूरा अपना भाई-जी चेसी और सबसे बड़ी नहीं है कि लोगों के लिए उधार जहन कि बिना मांस खाए जान खाये नमजली घाये to exit अध्य हिए प्रमान जिन लोगों को भ्रम है तो एक बड़ा बाड़ी देखो जो इसने कभी मyu आन्जला नहीं खाया अंडा Queens parasites कोräge काम ठोड़ी करेगा तो जो हाँ और पूरा बल पूरा और जिसे लोग कहते हैं यह नहीं बनेंगे यह भी दिखा दिया कर आना यह तो देखो इससे क्या है इससे हमारी समाज को जो हम चिला चिला के कहे रहें कि आप मांस मत खाओ मचली मत खाओ तो कहते हम बलहीं हो जाएंग में चलते हो पवित्र आच्रन करते हो तो आप अपने से डबल वजन वाले को पटक सकते हो क्योंकि आप अभ्यात्व बहुत अच्छा लगा नुवर्स तक गुर्कुल में रहा तो मेरे जितने मित्र थे सभी सन्याशी हो गए और अभी मैं वेवारिकता में आ अपनी जो आध्यात्मिक्ता है जो उसको किस तरी कैसे साथ लेकर चले वारिकता मतब्या करके ग्रहस्ति में जाए तो उसके लिए फिर एक बात ही रहेगी संतानुत पत्ति का लक्षा रख करके महीने में माशिक धर्म के पवित्रता के बाद एक बार संतान तो फिर आपके श प्रुवत्ति में उतर जाए तो फिर गलत हो जाएगा सईयम ही रखे अब तो अपनी आयू बहुत कम है तो उसका क्याव धारन दे महराज कश्यप यह दस हजार वर्स तक ब्रहमत चरे रहकर जब अपनी पत्नी विनता से तो अरुन और गरुन जी प्रगट हुए अरुन भ भगवान हरी के वान तो अशे भजन और शत्य पूर्वक तो देश भगत संताने होंगी भगवत भगत होंगी संयम ही होंगी तो यह कोई हानिका भी से नहीं ग्रेश्ट दर्म पर बध्यान ही रखना है कि संयम रहे उसमें भी संयम का बरताव रहे नहीं तो फिर वो तेज नहीं रह जाएगा वह बात नहीं रह जाएगी ब्यर्थ में ब्रह्मचर को नस्ट न करें शंतान उत्पत्ति की भावना से जो किया तो वह पूजा ही होती भगवान की क्योंकि स्रश्टी बढ़ाने की सेवा भी तो मिली ना हां तो आप ऐसा करो नाम जब करते रहना और व बहुत खीचा ना तो अब इसको चहिए नसा है इसको जितना हो सके जमालो आवस्था कम होने लिए तो भले पांच डंडों लगाओ लेकिन लगाओ जरूर नहीं नहीं तो इस सरीर जो है फिर आपका दर्द करेगा क्योंकि आपने बहुत खीचा है तो आप बहुत प्रशन अच्छा लगा हमें इसलिए अच्छा लगा सबसे ज्यादा कि लोग यह बार-बार प्रशन करते कि बिना मांस खाये अंडा खाये हमारी बाड़ी नहीं बनेगी ताकत नहीं यहीं दिखाना चाहते कि देखो शंतों के द्वारा सिक्षित व्यक्ति बलवान भी है और सब औ अंडर 19 के अंडर हमानी रिकॉर्ड बनाएं आप बहुत समर्ण जी किसी अपने को खूब प्रेम करें उसके प्रती समर्पित रहें और फिर भी वो व्यक्ति हमारे प्रेम समर्पन को ना समझे तो क्या करना चाहिए बहुत बड़ी कृपा है जो नहीं समझ रहा है बहुत बड़ी कृपा है जो नहीं समझ रहा है नहीं हमें जीवन बर समझने नहीं देता हो समझ रहा है जिसे हम प्यार करते हैं व्यक्ति सब्द है किसी से भी हम प्यार करते हैं हमारा मन समय जीवन तभी तो प्यार मना जाता है हमने सेच सरल पवित्र भाव से प्यार कर द कि क्योंकि हैं समझ में तुम में आगया कि संसार का प्यार जूटा है यहां सब चलिया हैँ आज सपसंग में चलचा हुई हे जब तक तुमसे स्वार्थ है और तुम रध कर नहीं मिलता है तब तक जिस दिन उसका स्वार्थ खतम हो जाएगा तुम्से बढ़के मिल जाएगा तो पहचानना मुश्किल हो जाएगा कि आप हैं कौन दूश्री बार जिस दिन आप किसी के काम लायक नहीं रहोगे भारी विपत्ती में फस जाओगे उस दिन कोई कोई शाद देने वाला नहीं मिलेगा भाई हम तो यह अच्छा मानते हैं कि संसार में हम तो प्यार करें लेकिन कोई हमें प्यार न करें तो मुझे रास्ता तो मिल जाएगा कि कोई ऐसा एक है जो हमें प्यार कर सकता है वह भगवान वह गोविंद इसलिए मीरा जी ने चाहिता जान नहीं पाते हैं जैसे मोट आपकि सिरीर करते हैं कि उसरीर से भगवान अंतर ध्यान अब ना कर जा कोण birth से हो गई प्रीत उससे कि क्या नहीं है तो शरीर से प्रुश रहते हैं तुम कभी रोते नहीं क्योंकि वो तुम्हारे से कभी अलग नहीं होता है और ये कभी ठीकेगा नहीं एक दिन पैदा हुआ था एक दिन बाल्या उस्थाई यह वन उस्थाई धिरे अम्रत्य वस्था की तरफ जा रहा है ये रुकेगा नहीं ये जल कूल जिस दिन हो गया तो आप छोड़ देंगे यहां कोई बिरला ऐसा नहीं है कोई बिरला ऐसा होता है जो प्यार सब्द का परिचे जानता है प्यार का मतलब क्या होता है अपने प्राणों की बाजी लगा कि अपने प्यारे को सुखी करना यहां ऐसा दोस्त नहीं मिलेग यहां ऐसा प्यार करने वाला नहीं मिलेगा, वो शिर्फ भगवान है, हमारी तो समझ में जैसा भी तक आया है, शिर्फ भगवान है, आप प्यार करो पत्नी को, आप प्यार करो बच्चों को, माता पिता को, परंदर वाले को देख के प्यार करो, सम्मे मेरा प्रहू बैठा हो तो आपका कल्यान हो जाएगा माता पिता पत्नी पुत्र परिवार सब की सेवा का भाव रखो सब को सुख देने का भाव रखो यही भगवत प्राप्ति करा देगा नाम जब करते हुए यही भगवत प्राप्ति पर हम भगवान को नहीं देखते हैं हम अपना संबन्द इस्थापित करके मान लेते हैं मेरा पुत्र है मेरी पत्नी है मेरे पती फिर क्या है मोह जाल ऐसा फिर वो दुख देता है हम तो इतना समर्पित हैं और यह ऐसा अब वो जल रहा किस से कह अपनी बात अब उसको रास्ता तो मिला नहीं तो यहां तक मन चाह देता कि अपने सरीर को नश्ट कर ले अगर अधिक आप किसी से प्यार कर लो उसके बिना आप जी नहीं सकते और वो आपको दोखा दे देगा संसार का नाम दोखा है फिर क्या करोगे अब तो हम जी नहीं सकते हैं कितने ऐसी घटना या ती जैर खालिया फांसी लगा रेल के सामने कट गए वो ले क्या ऐसा है नहीं यह जीवान इतना धीन होने के लिए नहीं मिला है थोड़ा तो तुम अपने में दम रखो अगर रूप तो प्रभुश कोई रूपवान है क्या ज्यादा बल लक्षमी वैभाव पद इनसे बढ़कर कोई है एक बार तो प्र को अंदर संधी है कि नहीं समझ आक वाली बाते एक शन के लिए भगवान नहीं हट एक शन के लिए जैसे द्रस्ट अभी आपको बता है जब सूरी निकले तो आठ नौ के बीच में आप ऐसे देखना सूरी को देख लेंगा फियांख मूंदो चाहे खोलो सूरी नजर जो सोचो वो भगवान इस अईस थिती जागरत हो जाती है हमैं तो लगता है प्यार करों निसेद ऍर आज पर अंदर गोविंद को देखका प्रभू को देखका पत्नी की आवस्टा थी मेसे भगवान पत्नी बंख के आ गया पुत्त रूप में आ गये अब वों हम्में प् यह बगवान से बगवान से हाँ एक सब में एक परमात्म को फिर जीत जाओगे संसार को जी और नहीं तो ऐसे बहुत हालत बुरी होती क्योंकि हरदे ना जब आप किसी भी से अपना हरदे दे बैठते हैं फिर जीना मुश्किल हो जाता है पक्का क्योंकि हरदे बिना दिया आ आरपन होता है तो एक घरदय में उमगन होती समर्पन करने की कि हम किसी को अपना जीवन समर्पित कर दे कोई हमारे जीवन का ऐसा साथी मिले जो आर पार कर दे पर हम नासवान सरीर को साथी माल लेते इसलिए दोका हो जाता है समर्पन की भावना आती है और वही भावना ज जानते हैं विना जाने काय से प्रिती होगी पुले निबाबा जी यह तो ढांचा है यह तो ढांचा है हमारा यह तो जैसे कोट, सर्ट, बनियाईन, पहने दे ला, ऐसे ही ये कोट है, और सुक्ष्म सरीर, ये सर्ट है, और कारण सरीर, ये बनियाईन है, तो क्या कोट, सर्ट, बनियाईन आप हो गए क्या, तो आप किस से प्यार करते हैं, आप कपड़े से प्यार करते हैं, मेरे से तुड़ी, म मेरा प्यार करने वाला तो केवल मेरा हरी है दूसरा लें वो मुझे जानता है और वो अपने को जला दिया यह निहाल हो जाओगे मस्त एक कर्म अब तुम हमें नहीं गिरा सकता नहीं क्योंकि हमने भगवान का अस्रे ले लिया तो इस शरीर को नस्ट हो यह नस्ट होने वाला है एक दिन तो नस्ट होगा चाहे तुम जितनी मकरत द्वच खालो चाहे सोने की वसम खालो मरना तो आए इस अरीर एक दिन यह अच्छे बनके प्रभू के बनके सबको सु लेने के लिए तुम से प्यार किया हमें प्यार करो क्यों करें उसकी मर्जी तुम और से प्यार करो हम तो में प्यार करते हैं यह केवल भक्त बोल सकता है और कोई नहीं बोल सकता है प्रभू हम तो नहीं कहते कि हम आपके लायक हैं लेकिन हम आपके सिवाप किसी को नहीं आ आप, आपके हजारों हैं, देखो देखो, आपके हजारों प्यार करने वाले हैं, आप हजारों से प्यार करेंगे, मैं आपके योग यह नहीं हूँ, पर मेरे लिए आपके वले एक हैं, बस, मैं आपसे प्यार करता हूँ, यह बला संसार में हो सकता है, तुम जिसे प्यार करो वो दूसरे की तरफ देखे फिर तुम्हारी दसा क्या होगी कैसी होगी और यहां क्या भक्त कहरा है कि सिर्फ हमारे आप हो हम आप से प्यार करते हैं आपके लाखों हैं सारा जगत आपका है वो आपको तो प्यार करने वाले लाखों हैं लेकिन मेरे प्यार के विसे केवल आप हो केवल आप हो और ये केवल भगवान से ही हो सकता संता से नहीं हो सकता और यही प्यार का सुरूफ है बोलो कहां प्यार है यह हम आपको इतना प्यार करते हैं आपने हमारी वो बात क्यों में आएगा जब परमार्थ की बातें तुम्हारे दिमाग में पढ़ें ओ आचरन तुम्हारे ठीक हो प्रेम समझ में आएगा पूले हमारा इसका प्रेम बिवा हुआ है K democrat चला साल वप्रोर में ओलाक प्रतिकुल तो प्रभु से क्रपा माना लिए चाहिए कि अगर यह प्यार करें तो मैं पास जाता यह भी जीवन बरबाद हो आपने बड़ी क्रपा कि कि हर जगे ठोकर लगा के अपना मार्ग दे दिया हमें तो यही सत्य लगता है अब आपको या जिसे जैसा लगे हमें तो यही दिखाई दे रहे हैं जैसे कुंती जी ने प्रभवान से का दुख देना भी पत्ति देना हमको अच्छा लगता है जब कोई ठुकराता है ना तब लगता है कि यार प्रभु के सिवा कोई अपना नहीं है और अपने लोगों को यही माया फसाए हो कि कोई अपना है लेकिन जब आप जाओगे तब आपको भी रोना पड़ेगा कि कोई हमारे साथ ही नहीं है अकेले जाओगे दुनिया में लोगे वहीं मैं चलूँगा जहां आप जैसे रखोगे एक बार भगवान से तुम ने अपने को देखा है पिर भी तुम बहुत प्राणों से अधिक प्राणों का प्राण है मान लो और प्रार करना शुरू कर दो अनुबो करा देगा हो नाम जब करो अच्छे आचरणश्य चलो और किसी से आसा मत रखो कि यह तुम्हें सुख देगा अगर कोई तुम्हें प्यार करता है तो है कुछ हो उसकी लायक जिससे तुम्ह प्यार कर रहा है एक केवल अहतु की प्यार करने वाला भगवान है दूसरा नहीं है प्यार कर रहा है दूसरा नहीं है दूसरा नहीं है कर रहा है दूसरा नहीं है कर रहा है दूसरा नहीं है कर रहा है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है नभी आफ हुआ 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 है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल झाल